नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, टीवी सीरियल मन सुंदर में एक बहुत बड़ा ट्विस्ट आ चुका है दोस्तों। नाहर रूही को बचाने में बहुत देर कर देता है। अग्नि अपने वर्षों के सपने को साकार करने में कामयाब रहती है दोस्तों। रूही को इस दुनिया से हटाने के लिए न जाने कितने दिनों से और कई लोगों की मदद लेकर साजिश पर साजिश अग्नि बना रही होती है, लेकिन आज अपनी साजिश में वो कामयाब हो चुकी है दोस्तों। रूही को अग्नि एक बहुत विशाल खाई में गिरा देती है। रूही उस खाई में गिरने से पहले उसका शरीर उसे साथ देना बंद कर देता है। अग्नि रूही को इस दुनिया से हटाने में कामयाब रही दोस्तों। नाहर को पाने का इकलौता मौका अब उसके पास आ जाने वाला है। अग्नि के सालों का सपना पूरा हो चुका है। रूही को नाहर की जिंदगी से अलग करने में दादी और अग्नि आज कामयाब रहे। नाहर रूही की मौत का जिम्मेवार खुद को मानने लगेगा। नाहर उस दिन रूही का पता और जल्दी लगा लिया होता तो शायद वो रूही को बचा लेता दोस्तों। नाहर रूही के जाने के बाद पागल की तरह रहने लगेगा, मानो जीते जी उसका कोई सांसें रोक लिया हो। दोस्तों, अग्नि और दादी किसी भी तरह चाहती हैं नाहर रूही के ख्याल को भूल जाए। अगर इंसान के दिल में किसी का चेहरा छप जाए तो मौत के बाद ही वो मिट पाता है। लेकिन दोस्तों, आज नाहर रूही के लिए सब कुछ छोड़ चुका है। उस दिन रूही के साथ अग्नि भी मौजूद होती है। नाहर यह पता लगा लेता है रूही के इस दुनिया से जाने के पीछे अग्नि भी जिम्मेवार हैं। इस बात का अच्छे से पता लगाने के लिए नाहर रूही और अग्नि दोनों की कॉल डिटेल्स चेक करने वाला है। अग्नि के फ़ोन में उसी पुलिस इंस्पेक्टर का नंबर मिलने वाला है जिसने रूही को बिना किसी वजह के गिरफ्तार करके रखा था। दोस्तों, नाहर का शक अब सच्चाई में बदलने लगता है। सीसीटीवी फुटेज भी अग्नि की तरफ इशारा करता है। अग्नि की ज़रूर कोई न कोई साजिश थी जिसकी वजह से रूही इस दुनिया से हमेशा के लिए चली जा चुकी है। दोस्तों, रूही के लिए आप क्या कहना चाहेंगे? कमेंट में ज़रूर लिखें। धन्यवाद।